नमस्कार साथियों, जय हिंद। अभी बात करेंगे BPSC TRE one, TRE two और टीआरई थ्री। पहली जो बात होगी वह टीआरई थ्री की परीक्षा को लेकर होगी और कई अभ्यर्थी हैं जिन्होंने बताया है कि उनके साथ कुछ मतलब ओ एम आर सीट के में रंगने में कहीं रोल नंबर या कहीं कुछ डाटा वगैरह उन्होंने मिस किया है, तो सारी चीज़ों पर वो बीपीएससी को रिपोर्ट करेंगे और बीपीएससी में जाकर आवेदन करेंगे। परंतु जो बातें हो रही है कि ओ एम आर सीट की जो स्कैनिंग की है, जो चीज़ें हैं वो 25 तारीख यानी कल से शुरू हो जाएगी। तो बीपीएससी बहुत उसके बाद जो है आप जानते हैं कि आंसर की, फिर उसके बाद उस पर जो है आप लिया जाएगा आवेदन, उस पर फिर उसके बाद ठीक किया जाएगा, तो फिर तरह तरह की चीज़ें हो रही है। लेकिन टी आर ई थ्री में जो चीज़ें हैं उसमें जो रिज़ल्ट के पब्लिकेशन को लेकर माननीय उच्च न्यायालय के फैसले के बाद जो जातिगत आरक्षण है पैंतीस पैंसठ फीसदी, उसको लेकर जो है बातें हैं बिहार सरकार के तरफ से याचिका जो है माननीय उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेगी बिहार सरकार या फिर पहले की ही तरह ही जो फैसले पहले की तरह जो परीक्षा फल रिजल्ट निकलते थे टी आर ई वन या टी आर ई टू में, उसी प्रकार के रिजल्ट का पब्लिकेशन होगा। तो ये देखने वाली बात होगी। तो सारे अभ्यर्थी जो हैं वो इस तरह की चीज़ों में लगे हैं, जिनका भी कुछ कुछ मिस हुआ है ओ एम आर सीट में या कहीं कुछ रंगने में या अप्लाई करने में, तो वो जाकर बीपीएससी को आज जाके आवेदन कर दे। उसके बाद उनके जो भी चीज़ें होंगी वो शायद संभवतः ठीक हो जाए। अब बात होगी कि क्या आरक्षण और क्या डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन, हम सीधे उन्हीं विषयों पर आएंगे कि छात्र अभ्यर्थियों के मन में जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं, जो T T R D three के परीक्षा में बैठे हैं, उनके मन में एक सवाल है, जो सवाल बिल्कुल जायज़ है कि क्या बीपीएससी इस बार डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करेगी या शिक्षा विभाग करेगी। साथ ही आपको पता होगा टी आर ई वन में जब इस तरह की चीज़ें हुई थी तो बीपीएससी स्वयं डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करना चाह रही थी और बीपीएससी के पूर्व चेयरमैन अतुल प्रसाद जी ने स्पष्ट कहा कि हम डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करेंगे, उसके बाद जो है रिजल्ट का पब्लिकेशन होगा, यानी टॉप टू बॉटम तमाम कैटेगरी के वन टू फाइव से लेकर इलेवन ट्वेल्थ तक हम चीज़ों को देखेंगे, उसके बाद रिजल्ट का पब्लिकेशन करेंगे और सीट से ज़्यादा लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे ताकि ऊपर से नीचे हमको लेके मतलब करने में या उसका रिजल्ट निकालने में कहीं कोई वेटिंग लिस्ट के प्रावधान या सप्लीमेंट्री रिजल्ट के प्रावधान के तहत कोई चीज़ें जो है बाकी रहेगी तो फिर उसके बाद देखा जाएगा। परंतु बीपीएससी और शिक्षा विभाग में उस समय काफ़ी विवाद हुआ था और बीपीएससी के बाद शिक्षा विभाग स्वयं कह रहे थे कि हम DV स्वयं करेंगे, काउंसलिंग स्वयं करेंगे। तो डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन मुख्यमंत्री जी के हस्तक्षेप के बाद शिक्षा विभाग ने किया और शिक्षा विभाग के जो कारनामे हैं, शिक्षा विभाग ने जो डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन किया वो सिर्फ एक ही चीज़ देख रही थी कि जिसने, आपको याद होगा इसके पहले कि बीपीएससी ने जो भी संबंधित एप्लीकेशन डाले या परीक्षाएं दी उस सब का डॉक्यूमेंट अपने बीपीएससी के साइट पर अपलोड करने को कहा है और अपलोड होने के बाद वो वाटर मार्क सर्टिफिकेट को वेरीफाई बीपीएससी ने नहीं किया। बस एक चीज़ कि आपने अगर आवेदन किया है या संबंधित डॉक्यूमेंट चाहे वो एकेडमिक में हो, चाहे वो आप जातिगत आरक्षण को लेकर जो बातें हैं जाति को लेकर उसके, या डोमिसाइल सर्टिफिकेट या दिव्यांगता प्रमाण पत्र या जो भी संबंधित प्रमाण पत्र है उसके DV में आपने आपने वाटर मार्क सर्टिफिकेट के तहत तौर पर वहाँ आपने दिया। और बीपीएससी के बाद शिक्षा विभाग ने क्या किया कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसको करने चाहिए थी, अगर किसी कोई सीटेट फेल है, सीटेट फेल होने का मतलब है कि अगर आप किसी बिहार के बाहर के निवासी हैं तो कम से कम साठ फीसदी मार्क्स आपको 90 मार्क्स आपको आने हैं, 150 में आपको 90 नंबर लाने हैं। ये गाइडलाइन या स्टेट के गाइडलाइन या कोई 2019 का स्टेट पास है या 2011 का स्टेट पास है या कौन क्या डॉक्यूमेंट भी, कोई बीएड पहले किया हुआ है तो एमए बाद में किया हुआ है, तो आप ये समझ लीजिए कि डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन बीपीएससी के साइट पर अपलोड जो डॉक्यूमेंट है जिसमें वाटर मार्क सर्टिफिकेट लगा है, उसी वाटर मार्क सर्टिफिकेट को बीपीएससी नहीं वेरीफाई कर रही थी शिक्षा विभाग। और शिक्षा विभाग के जो जिला शिक्षा अधिकारी हैं डीपीओ के स्तर से या डीपीएम के स्तर से, वहाँ पर कोई मॉनिटरिंग का काम नहीं चल रहा था। सीधे सीधे वो मिलान हो रहा था कि आपका वाटर मार्क सर्टिफिकेट यही है और उसके बाद जो है उसको नियुक्ति प्रमाण पत्र दिया जाता है। ये तो मैं नहीं, खुद कैंडिडेट बता रहे थे। झारखंड के रहने वाले मुकेश जी हों या पूजा हो या करिश्मा हो, कई लोग सामने आए मीडिया के और बताए कि हमको, मेरा तो सीटेट फेल है, फिर भी हमको ज्वाइनिंग लेटर दिया गया। तो आज तीसरे फेज की बहाली पर हम जल्द से जल्द बीपीएससी चेयरमैन से मिलेंगे और हम प्रयास करेंगे कि टीआरई थ्री में जो रिजल्ट का पब्लिकेशन हो, बीपीएससी DV पहले कराए, पहले काउंसलिंग करा ले अभ्यर्थियों का, ये पद से ज़्यादा लोगों का DV करा के और उसके बाद टॉप टू बॉटम रिजल्ट निकाले। क्योंकि आपके मन में, क्योंकि आप जो कंपनसेट करते हैं सीट को टीआरई वन से बचाकर टीआरई टू तक, टू से बचाकर थ्री तक, तो इन सब मामलों में झंझट में अभ्यर्थियों को नहीं पड़ना है। आपको याद होगा कि टीआरई वन में भी इस तरह की चीज़ें हुई थी, सप्लीमेंट्री रिजल्ट के मांग को लेकर कितने प्रोटेस्ट हुए, गर्दनीबाग धरना स्थल पर पाँच दिन बैठा गया, भूख हड़ताल किया गया, बीपीएससी का घेराव किया गया, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, तमाम पार्टी के नेताओं के साथ मुलाकात की गई शिक्षक अभ्यर्थियों की। गांधी मैदान में प्रोटेस्ट हुआ, कई जगहों पर प्रोटेस्ट हुआ। इसके बावजूद भी बीपीएससी ने सैंतालीस सौ रिजल्ट का पब्लिकेशन करने को भेजा शिक्षा विभाग बीपीएससी को, और मात्र सत्ताईस सौ तिहत्तर लोगों का रिजल्ट आया। उसी को चैलेंज करते हुए टीआरई वन में जो है याचिका दायर की गई थी। फिर आज टी आर टू में भी वही नौबत आया, चौदह हज़ार सात सौ पदों की सूची भेजी गई, फिर उसको रोका गया। तो अब कहने के चौदह हज़ार सात सौ पदों की ही रिजल्ट को लेकर चैलेंज किया गया है कोर्ट में, और उसी को लेकर चैलेंज होगा। कहीं कोई ये सवाल नहीं है कि टी आर ई वन में, टी आर ई वन में जो याचिका दायर की गई जिस पर परिणाम आया, why we गिरी हम लोग के लॉयर थे, हम लोग हम और उन्होंने केस को जीता। तो बिल्कुल ये बात बिल्कुल अब ये है कि आपको बीपीएससी को, शिक्षा विभाग को पूरा परिणाम जारी करने पड़ेंगे। लेकिन मैं बीपीएससी के चेयरमैन जो हैं रवि परमार मनु भाई, उनको ज्ञापन सौंपूंगा कि आप डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करा ले और वन कैंडिडेट वन रिजल्ट। आपको याद होगा कि टी आर ई वन में इस तरह की चीज़ें हुई थी कि एक एक लोग कई कई जगहों पर वन टू फाइव नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सब जगह DV करा लिए और फिर आपने, अगर आपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराया है तो उस पद पर किसी दूसरे का अधिकार नहीं रहता है। तो आप जान लीजिए कि फिर आप तो ज्वाइन करेंगे तो कहीं एक जगह, तो कहीं ना कहीं दो तीन पोस्ट तो है वैकेंट रह जाएंगे ऐसे ही। तो हम लोग का ये कहना है कि रिज़ल्ट का पब्लिकेशन सब रिज़ल्ट पहले निकल जाए। अगर किसी ने ग्यारहवीं बारहवीं में पास किया है तो DV वहीं कराए, उसके बाद वहीं लॉक कर दिया जाए, क्योंकि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट होने से सीटें जो है वो खाली रहेंगी तो अन्य लोगों को भी मौका मिलेगा। इसलिए शिक्षक अभ्यर्थी भी इस बात का ध्यान रखेंगे। बीपीएससी की तरफ से वन कैंडिडेट वन रिजल्ट के बाद जो है अब कई जगहों पर DV करा लिया जाएगा सब जगह से, तो इस तरह की चीज़ें भ्रामक खबरें जो है, भ्रामक चीज़ें जो है ये बीपीएससी के पूर्व चेयरमैन कर रहे हैं। टीआरई वन में इस तरह के, टीआरई टू में हम लोगों ने स्पष्ट कहा कि आप वन कैंडिडेट वन रिजल्ट की बात है, तो उन्होंने कहा था कि सब डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन एक ही जगह कराएं, पहले रिजल्ट पब्लिकेशन हो जाएगा, आप देख लेंगे, फिर ये कराएंगे। टीआरई टू में कुछ सुधार हुआ, परंतु टीआरई थ्री में हम लोग चाहते हैं कि DV बीपीएससी या कोई भी शिक्षा विभाग ही कराए तो पहले करा ले, बीपीएससी करा ले, और तब रिजल्ट का पब्लिकेशन करा के मेरिट लिस्ट बनाकर शिक्षा विभाग को भेजे। इस बार ये गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। अगर गड़बड़ी होती है तो बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा जो सामने आया है टीआरई वन और टीआरई टू में, उसी प्रकार का फर्जीवाड़ा फिर देखने को मिलेगा। और व्यापक तौर पर सीटेट वाले का भी नोटिफिकेशन आया, शिक्षा विभाग को गया कि नब्बे नंबर से जितने भी कम है किसी दूसरे स्टेट के, उनको बहाल किया जाए। और हर जिला से अगर आंकड़ा देखेंगे तो दो सौ, एक सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ, मधेपुरा में साढ़े तीन सौ लोग बाहर हुए। तो वो बाहर हुए उससे क्या मतलब है हमको, उससे शिक्षक अभ्यर्थी को क्या मतलब है? आपने तो नए लोगों को मौका नहीं दिया, आपने तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट के नाम पर गला घोट दिया, आरक्षण के नियम का पालन नहीं हुआ। अब कल ही सदन के पटल पर दे रहे थे बीजेपी के नेता एमएलसी के सवाल का जवाब शिक्षा मंत्री सुनील कुमार जी दे रहे थे कि आरक्षण के नियम का हम पालन करवाएंगे टीआरई थ्री में या आने वाले। तो टीआरई थ्री में के पहले आप बताइए टीआरई वन टीआरई टू में क्या हुआ? पैंतीस फीसदी आरक्षण बिहार के लोगों को मिलना चाहिए, बिहार के महिलाओं को मिलना चाहिए, वो आरक्षण का लाभ उनको नहीं मिला है। सत्रह हज़ार नौकरी में दस हज़ार से ज़्यादा पद किसी दूसरे स्टेट के महिलाओं को मिला है, वो आरक्षण का लाभ संतावन फीसदी को क्रॉस कर गया है। तो फिर कहने की क्या ज़रूरत है? कहने को, कहने को तो कुछ भी कह सकते हैं। अब दिव्यांग लोग हैं, सैंतालीस नौकरी दिया गया, जिसमें से आठ नौकरी सिर्फ बिहार के लोगों को मिला। चार फीसदी मूल कोटि के बिहार के लोगों को दिव्यांगता प्रमाण पत्र के आधार पर नौकरी मिलनी चाहिए, जो नहीं मिला। डोमिसाइल फर्जी बनाकर लोग बहाल हो गए हैं। आप टीआरई थ्री के परीक्षा में सेंटर पर जाएंगे तो आप देखेंगे सौ कैंडिडेट अगर हैं तो अस्सी कैंडिडेट किसी दूसरे स्टेट के हैं। तो व्यापक तौर पर इस तरह की चीज़ें चल रही है। डोमिसाइल नीति को लागू किया गया, फिर ख़त्म किया गया, ओपन किया गया। तो ठीक है भाई, नौकरी की जब बाहर है तो फिर पूरे देश के लोग नौकरी ले ले, बिहार में आकर कर ले। अब बिहार के लोग के पास तो वो नहीं है, मेरिट है, एक मेरिट ही ख़त्म है। भीख मांगने या मजदूरी करने पर की तैयारी करे वो लोग।
इसलिए बहुत विडम्बना है शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए। जो भी चीज़ें हैं आप बिल्कुल ठोक बजा के करना है। पहली बार डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन बीपीएससी शिक्षा विभाग पहले करा ले, तब रिजल्ट का पब्लिकेशन कराए। अगर नहीं कराते हैं, इस तरह से चीज़ें नहीं होती है, तो टी आर ई वन और टी आर ई टू की तरह ही जिस तरह की चीज़ें सामने आ रही है, बड़े पैमाने पर CTET fail, STET fail, डोमिसाइल फर्जी बनाकर थंब इम्प्रेशन के नाम पर लोग गला घोट दिए, पता ही नहीं चला कि किस परीक्षा में कौन बैठा। आधार कार्ड से मैचिंग नहीं हो रहा है, फोटो मैच नहीं हो रहा है, सिग्नेचर मैच नहीं हो रहा है, तो फिर कैसे होगा, फिर व्यवस्था कैसे बदलेगी? ज्ञापन सौंपा जाएगा और जो लोग को, जो लोग कमी किए हैं ओ एम आर सीट में, टी आर ई थ्री में, वो जो लोग जाकर बीपीएससी को आवेदन कर दें, आज ही आवेदन करें, क्योंकि हो सके कल से स्क्रीनिंग के काम शुरू हो जाए ओ एम आर सीट की। इसलिए धन्यवाद साथियों।